प्रणाम, मैं हूं ganesh hiwarkar और आप देख रहे हैं मेरा G S T V YouTube channel. आज सबसे बड़ी खबर लेके आया हूं आपके लिए mister ex C M Uddhav Thackeray के बेटे aditya thackeray. यस, उसने कहा कि हाँ मेरी गलती हुई, मुझे माफ कर दीजिए। ये इतना बड़ा स्टेटमेंट कैसे दिया, क्या है ये पूरा मामला, मैं आपको इस वीडियो में पूरी की पूरी सच्चाई बताऊंगा। sushant singh rajput के केस के बारे में बताऊंगा, सारी चीजें बताऊंगा। प्लीज आगे बढ़ने से पहले प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलो, क्योंकि sushant singh rajput का मामला मैं चाहता हूं कि जब तक जस्टिस ना मिले तब तक ये आवाज़ उठती रहे, क्योंकि लोग यही चाहते हैं, बड़े बड़े लोग यही चाहते हैं कि इस आवाज़ को दबा दिया जाए ताकि आप दोबारा किसी और इंसान के लिए, किसी और भी जस्टिस के लिए बात ही ना कर सको और इनका ऐसा ही अंधा कानून चलता रहे। प्लीज़ इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। और और एक बात मैं आपसे प्लीज़ हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करता हूँ कि कल इक्कीस अक्टूबर को मैं इंडियन नेवी का शो कर रहा हूँ। ऑफकोर्स ढाई साल बाद पहला शो कर रहा हूँ मैं, सुशांत का ट्रिब्यूट करने के बाद इक्कीस महीने बाद इसी इक्कीस तारीख को मैं शो कर रहा हूँ। इक्कीस अक्टूबर को ये शो है इंडियन नेवी के लिए, न्यू कमर आर्टिस्ट है, म्यूजिकल और डांस नाइट शो है। वो आप कल शाम को सात बजे लाइव देखिए और अगर आपको अच्छा लगे तो प्लीज़ आप उसमें न्यू कमर आर्टिस्ट को कुछ कंट्रीब्यूट कर सकते हैं। paytm, Google pay वगैरह यहाँ नंबर लिखा है और कल लाइव चलते हुए सुपर चैट भी दे सकते हैं। तो thank you so much. आगे बढ़ता हूँ इस चैनल के इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं हम लोग। यस, मिस्टर aditya thackeray ने यह कहा कि हाँ मुझसे गलती हो गई, अब मुझे माफ कर दीजिए। क्या है ये पूरा स्टेटमेंट? आपको एक बात बता देता हूँ कि दो हज़ार चौदह के इलेक्शन बीजेपी और शिवसेना ने साथ में लड़े। उससे पहले कई साल बीजेपी और शिवसेना ने इलेक्शन साथ में लड़े, जिसमें बाला साहब ठाकरे साथ में थे। बाला साहब ठाकरे ने कभी भी कांग्रेस को अपने साथ सपोर्ट नहीं किया और ना ही वो अपने जिंदा रहते टाइम, आज भी अगर वो जिंदा होते तो कांग्रेस को कभी सपोर्ट नहीं करते, क्योंकि उनका मेन मुद्दा था हिंदुत्व का और कांग्रेस किस तरह से काम करती है वो आपको मुझे बताने की ज़रूरत मुझे आपको बताने की ज़रूरत नहीं है। आप सब अच्छे से भली भांति जानते हैं कि पहले से लेकर कांग्रेस किस तरह से बर्ताव करती आ रही है हिंदुओं के साथ। अब रही बात बीजेपी, बीजेपी के साथ शिवसेना साथ में थी, क्योंकि शिवसेना महाराष्ट्र की एक पार्टी थी, बल्कि नेशनल पार्टी आज है, लेकिन उस टाइम महाराष्ट्र की पार्टी थी। जब बीजेपी पूरे इसमें पार्टी थी तो उन्होंने कहा कि चलो बीजेपी को हम सपोर्ट करते हैं और बीजेपी के साथ में संगठन बनाते हुए दो हज़ार पहले भी बहुत सारा सपोर्ट किया, लेकिन उसके बाद दो हज़ार चौदह में इलेक्शन जीते गए, उद्धव ठाकरे जी साथ में थे शिवसेना की तरफ से, और उसके बाद ये इलेक्शन जीते गए और साथ में सरकार चलाई। उस वक्त कोई इतना इश्यू नहीं हुआ था, बल्कि मोदी जी चेंज करने के चक्कर में नोटबंदी वगैरह पता नहीं कितनी सारी चीज़ें उन्होंने कर दी, वो कुछ सारी सफल हुई, कुछ असफल हुई, कोई बात नहीं, एक्सपेरिमेंट करना ज़रूरी है देश की भलाई के लिए। लेकिन उसके बाद उसके बाद दो हज़ार उन्नीस में इलेक्शन के टाइम पे ये क्यों हुआ था, उद्धव ठाकरे ने क्यों सपोर्ट खींच लिया, बताऊंगा आदित्य ठाकरे ने क्यों ये बात कही। मुझे पता है मैं ज़्यादा थोड़ा सा लंबा कर रहा हूँ, लेकिन क्योंकि आपको समझ में आनी चाहिए सारी चीज़ें, इसीलिए बोलना ज़रूरी होता है, उतना मैं बोलता हूँ। तो दो हज़ार उन्नीस में अचानक ये क्यों हुआ कि बीजेपी को छोड़ के उद्धव ठाकरे सरकार वहां चली गई। उद्धव जी के मैं मानता हूं कि एम एल ए कम थे, लेकिन उद्धव सरकार को उन्होंने दो हज़ार चौदह में ना कोई सीट दी बड़ी और दो हज़ार उन्नीस में तो उद्धव सरकार ने यही सोचा कि चलो मैं शिव कांग्रेस के साथ ही बनाता हूँ, क्योंकि एक जो सपना है दिल के अंदर सी एम बनने का वो कभी ना कभी पूरा करना पड़ेगा। तो उन्होंने सी एम बनने के लिए कांग्रेस को सपोर्ट किया, हिंदुत्व का साथ छोड़ दिया, एक तरह से कहा जाना कहा जा सकता है। लेकिन उसके बाद कांग्रेस के साथ मिलके उन्होंने फिर जो जो चीज़ें की और उसके बाद कोरोना आया, बहुत सारी चीज़ें हुई, लेकिन कोरोना में भी सपोर्ट कर रही थी बी जे पी उद्धव सरकार को कि नहीं सी एम अच्छा काम कर रहे हैं। बल्कि उन्होंने कुछ महीने पहले ही क्या किया था, कुछ एक साल पहले ही उन्होंने बी जे पी का साथ छोड़ के कांग्रेस के साथ मिलाया था। फिर भी बी जे पी के लोग बोल रहे थे कि नहीं लॉकडाउन बढ़ाया, उद्धव सरकार अच्छा काम कर रही है। कोरोना में स्पेशली वहाँ पे उसी टाइम हालत ऐसी भी थी कि वाकई में लोग पुलिस वाले हो या डॉक्टर हो, उनकी सबकी तारीफ हो रही थी, बॉलीवुड के लोगों की तारीफ हो रही थी। पच्चीस करोड़ डोनेट किए थे अक्षय कुमार ने, वरुण धवन ने, इन सब ने बहुत सारे फिल्म इंडस्ट्री के लोगों को सपोर्ट किया, डांसर्स को, ये वो बेरोजगार थे, कृति सानन, ये वो सब बहुत सारे लोगों के नाम हैं जिन लोगों ने एक दूसरे को सपोर्ट किया। बहुत सारे वीडियोज वायरल हुए, कार्तिक आर्यन का वीडियो वायरल हुआ था। इन सब चीज़ों में एक लाइव सेशन हुआ था नरेंद्र मोदी का न्यू कमर एक्टर को लेके, बॉलीवुड के टॉप टेन एक्टर को लेके न्यू कमर, उसमें सुशांत का नाम तीन या चार नंबर पे ही आता था, बहुत लंबा नहीं आता था। लेकिन इसमें भी सुशांत उस लाइव में गया नहीं था, बल्कि बी जे पी को बहुत कॉन्शियसली सबकी तरफ देख रही थी, क्योंकि ये भी उनका फर्ज है कि सेलिब्रिटीज़ को अच्छे से ये करें, मोटिवेट कर रहे थे नरेंद्र मोदी पर्सनली सारे सेलिब्रिटीज़ को, फिल्म इंडस्ट्री के हो कि क्रिकेट के हो, आप अगर लाइव वीडियो जाके देखोगे तो सब ने बात किया है मोदी जी से, लेकिन सुशांत का कोई कनेक्शन नहीं बना। इसके बाद कोई भी अवेयर नहीं हुई बी जे पी। इसके बाद अचानक जब सुशांत का ये केस हुआ तो सारी की सारी बाजी ही पलट गई। सारे सारे जो जो पांच लोग थे, मीडिया हो, पॉलिटिशियन हो, बॉलीवुड आर्टिस्ट हो, या डॉक्टर हो या पुलिस हो, इन सब के ऊपर उल्टा पहरा बन गया। पहले अच्छा बोल रहे थे, अब सबको सब उल्टा बोलने लग गए सुशांत के जाने के बाद। और सुशांत इस कोरोना में पोस्ट नहीं करता है। इसके बाद ये मामला चला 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 चला, शिवसेना, कांग्रेस, बी जे पी ये सब इन्वॉल्व हो गए। फिर सुशांत के नाम पे एजेंसीज भेजी गई यहाँ पे, और एजेंसीज भेजने के बाद अनिल देशमुख और ये सब जो चीज़ें हुई, परमवीर सिंह हो, सचिन वाजे हो, प्रदीप शर्मा हो, प्रदीप शर्मा एनकाउंटर स्पेशलिस्ट बोले जाते हैं मुंबई के, आप भूल गए होंगे शायद, उन सबको जेल में डाल के उसके बाद परमवीर सिंह का क्या हुआ ये भी जानते हो आप। फिर उसके बाद संजय पांडे आए कमिश्नर, फिर उसके बाद वापस से दूसरे आए। अभी भी मुंबई पुलिस में ये सब चल रहा है और आज भी आज भी ये केस कोई सॉल्व नहीं हुआ है। लेकिन सुशांत के नाम पे इन्होंने एजेंसी भेज के सरकार अपनी बना ली और आज सरकार बनने के बाद aditya thackeray ये बोलते हैं कि ये सारा जो मामला किया था इसमें उनकी गलती थी। इसीलिए मैंने पूरा इतना एक्सप्लेनेशन आपको इसलिए दिया क्योंकि ये पूरा सारा जो मामला था इसमें खुद aditya thackarey की गलती है, ये खुद उन्होंने एक्सेप्ट किया। क्या है ये मामला?
उन्होंने कहा कि ये सारा जो मामला किया वाकई में हमारी गलती थी। कैसे? क्योंकि मैंने हमने विश्वास किया, हम बाला साहब ठाकरे का खून, मतलब मैं आदित्य ठाकरे की बात कर रहा हूँ, हम बाला साहब ठाकरे का खून, हमने ये सरकार बनाई थी, मेरे दादा ने ये सरकार बनाई थी, सारी चीज़ें हमने की थी। ये बात माननी पड़ेगी कि बाला साहब ठाकरे ने वाकई में बहुत सारे चेंजेस किए। ये मैं एक्सेप्ट करता हूँ कि मुंबई हो या पूरा भारत हो, बाला साहब ठाकरे ने बहुत अच्छा अच्छा काम किया है। लेकिन उसके बाद आदित्य ठाकरे ये बोलते हैं कि हमने अच्छा किया, हमने ये किया, हमने सब कुछ किया, और साथ में हमने सबसे बड़ी गलती की, हमने हमारे साथ गद्दार पाल रखे थे। ये गद्दार हमारे ही पीठ में छुरा घोंप के आज हमें ही टेक ओवर करके वो क्रेडिट ले रहे हैं हमारा। वो ये कहना चाहते हैं कि बाला साहब ठाकरे ने जो काम किया वो उन्होंने किया और वो उनका ये है। और ये एकनाथ शिंदे हो या फिर देवेंद्र फडणवीस हो, क्योंकि देवेंद्र फडणवीस उनके साथ ही तो थे शिवसेना में, और ये सब चीज़ें जो हमारे साथ थे, इन लोगों ने हमारे पीठ में छुरा घोंपा, और कहने की बात है पीठ में छुरा घोंपा क्योंकि हमें धोखा दिया, ये गद्दार लोग हैं, और उन्होंने अपनी सरकार बना ली और हर तरह से हमें अकेला कर दिया। आपको एक बात बता दूं कि आदित्य ठाकरे और उद्धव ठाकरे आज पूरे के पूरे ठाकरे परिवार का जो आपको ग्राफ देख रहे हैं, उस पूरे के पूरे ठाकरे परिवार के ग्राफ में राज ठाकरे एकनाथ शिंदे को मिल चुके हैं। बहुत सारे दूसरे उद्धव ठाकरे जी के दूसरे जो भाई है दोनों, वो एकनाथ शिंदे को मिल चुके हैं, मतलब उनकी वाइफ और वो, और सारे के सारे बाकी सारा का सारा ठाकरे परिवार आज एकनाथ शिंदे के साथ में या तो किसी के साथ में नहीं है। तो फिर आज आज देखा जाए तो सिर्फ उद्धव ठाकरे जी एक, उनकी वाइफ एक, और आदित्य ठाकरे एक, और उनके बेटे तेजस ठाकरे। बल्कि तेजस ठाकरे आज पॉलिटिशियन में कहीं पे भी नाम नहीं आता है, वो बात नहीं करते इस बारे में, शायद वो कुछ और करना चाहते हो, उनकी मर्जी। लेकिन आदित्य ठाकरे और उद्धव ठाकरे आज की डेट में अकेले पड़ गए हैं, ये बात सच है। और उनका कहना है कि आज ये सारी की सारी गलती हमारी वजह से, हमने गलती की क्योंकि हमने इन लोगों पे विश्वास किया। ये पूरे मामले में आपको क्या लगता है कि क्या sushant singh rajput का मामले को लेके जो सारा का सारा यूज किया गया मामला, तो क्या बीजेपी को इंसाफ नहीं देना चाहिए सुशांत को? कातिल जो भी हो, जिसने भी गुनाह किया, क्या इंसाफ नहीं मिलना चाहिए? ये सबसे बड़ा क्वेश्चन है। आप आवाज नहीं उठाओगे तो कोई नहीं कर पाएगा कुछ। एक सच्चाई आपको बता देता हूं, मुझे जब भी पता चला ये सारी चीज़ें हकीकत sushant singh rajput के बारे में, उस वक्त भी मैं वेट कर रहा था, क्योंकि सोशल मीडिया पे डालने से तो सोशल मीडिया के लोग जो डाल रहे थे सुशांत के बारे में वो तो गायब हो जा रहे थे। इसीलिए मैंने मैं वेट किया कि जनता कब जागेगी, मीडिया कब आएगी। मीडिया आ गई, जनता भी आ गई, तो हमने बोला तो शायद कहीं ना कहीं हम आज तक मीडिया और जनता की वजह से ही प्रोटेक्ट है। मैं आज प्रोटेक्ट हूँ जनता और मीडिया की वजह से ही।
लेकिन इस बारे की इस बात में भी अगर वापस से लोग नहीं जुड़ते हैं, नहीं रहते हैं, तो फिर केस नहीं बढ़ेगा आगे। बहुत सारे लोग जानते हैं लेकिन बात क्यों नहीं करेंगे? आज जनता वापस से खड़ी हो जाए तो बात करेंगे। तो प्लीज़ मैं कोई एक स्ट्रांग एक्शन ज़रूर लूँगा। तो प्लीज़ मेरे जो दूसरे चीज़ें चल रही है, जैसे मैं शोज़ कर रहा हूँ, बाकी चीज़ें कर रहा हूँ, या डांस क्लासेस कर रहा हूँ, या ये डांस फॉर विक्ट्री करके एक ऑनलाइन शो कर रहा हूँ, उसमें आप सपोर्ट करोगे, उसमें मैं अपनी मेहनत से पैसे कमाऊंगा और वो चीज़ें मैं इस कैंपेन में डालूंगा ताकि कुछ अलग हो जाए। मैं ये नहीं बोलना चाहता था लेकिन आपने कोई रास्ता छोड़ा नहीं। So please help us, help us the newcomer artist for the Indian Navy show. और हम इस जड़ तक पहुंच के रहेंगे। जस्टिस फॉर sushant singh rajput का एंड जो रिजल्ट आना है वो लेके रहेंगे। इससे मैं मेरे चैनल के साथ जुड़े रहे, इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you so much, आपके सपोर्ट के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।